स्वागत है आप सभी का अपने चैनल ask class में। आज के इस वीडियो में भूगोल के 40 निचोड़ ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे और ये जो 40 ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के ज़रूर याद कर लीजिएगा। और हम अपने वेबसाइट पे संस्कृत के 40 सब्जेक्टिव क्वेश्चन और उसका आंसर का नोट्स अपलोड कर चुके हैं, तो अभी तक आप लोग डाउनलोड नहीं किए हैं तो आप लोग जाके डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपको नोट्स और पीडीएफ डाउनलोड करना नहीं आता है तो इसी वीडियो के लास्ट में हम आपको बताएंगे कि आप लोग नोट्स और पीडीएफ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पे आपको बोलना है कि सर मुझे ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि काली मृदा का दूसरा नाम क्या है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि काली मृदा यानी काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है, तो रेगुन मिट्टी है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि काली मिट्टी किस फसल के लिए उपयोगी होता है, तो ये कपास के लिए उपयोगी होता है, इसे आपको याद रखना है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि काली मिट्टी किस राज्य में सबसे अधिक पाया जाता है, तो गुजरात राज्य में सबसे अधिक पाया जाता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि पारादीप बंदरगाह कहाँ पे स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि पारादीप बंदरगाह कहाँ पे स्थित है, तो ये उड़ीसा में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि कांडला बंदरगाह किस राज्य में स्थित है, तो गुजरात राज्य में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि कहाँ का बंदरगाह सबसे बड़ा बंदरगाह है, तो मुंबई का बंदरगाह सबसे बड़ा बंदरगाह है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि भारत का सिलिकॉन वैली किस नगर को कहते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का सिलिकॉन वैली किस नगर को कहते हैं, तो बेंगलुरु को कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि बेंगलुरु किस राज्य की राजधानी है, तो ये कर्नाटक राज्य की राजधानी है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि हरित क्रांति का प्रभाव किस फसल पर पड़ा। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए।
यहाँ पे आपको बताना है कि हरित क्रांति का प्रभाव किस फसल पर पड़ा, तो गेहूं पर पड़ा, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि हरित क्रांति के जनक कौन हैं, तो एम एस स्वामीनाथन हैं, इन्हें आपको याद रखना है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि हरित क्रांति की शुरुआत किस राज्य से हुआ था, तो पंजाब राज्य से हुआ था, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि भारत का नारियल प्रदेश किसे कहते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का नारियल प्रदेश किसे कहते हैं, तो केरल को कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। केरल में नारियल सबसे अधिक होता है, इसलिए केरल को नारियल प्रदेश कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। और केरल में मसाला भी सबसे अधिक होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। छः नंबर प्रश्न है कि जामनगर तेल शोधक कारखाना किस राज्य में स्थित है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि जामनगर तेल शोधक कारखाना किस राज्य में स्थित है, तो ये गुजरात राज्य में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि सबसे बड़ा जल संग्रह क्या होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि सबसे बड़ा जल संग्रह क्या होता है, तो महासागर होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि पृथ्वी पर कितने महासागर हैं, तो पृथ्वी पर पांच महासागर है, इसे आपको याद रखना है। और इस पांच महासागर में सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, तो प्रशांत महासागर है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ पे है, तो राजगीर में है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि मंदार हिल कहाँ पे है, तो मंदार हिल बांका में है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि चिपको आंदोलन के अग्रणी नेता कौन थे। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि चिपको आंदोलन के अग्रणी नेता कौन थे, तो सुंदरलाल बहुगुणा जी थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि चिपको आंदोलन किससे संबंधित है, तो ये पेड़ बचाने से संबंधित है, इसे आपको याद रखना है। और चिपको आंदोलन का शुरुआत किस राज्य से हुआ था, तो उत्तराखंड राज्य से हुआ था, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर।
दस नंबर प्रश्न है कि मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है, तो तेल शोधक कारखाना के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है, तो असम राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि सुनहरा रेशा किसे कहा जाता है? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये भी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि सुनहरा रेशा किसे कहा जाता है, तो सुनहरा रेशा जूट को कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि जूट किस राज्य में सबसे अधिक होता है, तो पश्चिम बंगाल में सबसे अधिक होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि उजला सोना किसे कहा जाता है, तो उजला सोना कपास को कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। और कपास किस राज्य में सबसे अधिक होता है, तो गुजरात राज्य में सबसे अधिक होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि पटना हवाई अड्डा का नाम क्या है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि पटना हवाई अड्डा का नाम क्या है, तो जयप्रकाश हवाई अड्डा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस राज्य में है, तो कोलकाता में है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि बिहार के किस जिले की प्रति व्यक्ति आय कम है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार के किस जिले की प्रति व्यक्ति आय कम है, तो शिवहर जिला का प्रति व्यक्ति आय कम है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि किस जिले की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है, तो पटना जिला का प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि गंडक परियोजना का निर्माण किस स्थान पर हुआ है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि गंडक परियोजना का निर्माण किस स्थान पर हुआ है, तो वाल्मीकि नगर में हुआ है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि बिहार की शोक किस नदी को कहा जाता है, तो कोसी नदी को कहा जाता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। इस वीडियो में हम आपको भूगोल के 40 निचोड़ ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताएंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा, और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि बिहार में नहरों के द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है।
यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में नहरों के द्वारा सिंचाई किस जिले में अधिक होता है, तो रोहतास जिला में सबसे अधिक होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि सोपानी कृषि किस राज्य में होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि सोपानी कृषि किस राज्य में होता है, तो उत्तराखंड राज्य में होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि बिहार में खाद कारखाना कहाँ है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में खाद कारखाना कहाँ पे है, तो बरौनी में है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि सुंदरवन है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि सुंदरवन किस राज्य में है, तो पश्चिम बंगाल राज्य में है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि फाल्टा विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ पे स्थित है, तो ये भी पश्चिम बंगाल में है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि किस खनिज को उद्योगों की जननी माना जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि किस खनिज को उद्योगों की जननी माना जाता है, तो लोहा को माना जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा, क्योंकि लोहा का सबसे अधिक उपयोग उद्योगों में होता है, इसीलिए उद्योगों की जननी किसे माना जाता है, तो लोहा को माना जाता है, तो इसे आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि भारत के किस शहर में सबसे पहले मेट्रो सेवा की शुरुआत हुई। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत के किस शहर में सबसे पहले मेट्रो रेल सेवा शुरू हुआ, तो कोलकाता में हुआ, इसे आपको याद रखना है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि भारत में सबसे पहले रेलगाड़ी किन स्टेशनों के बीच चली थी। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये भी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बार-बार पूछा जाता है। इसमें से सभी प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को एकदम शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। यहाँ पे प्रश्न है कि भारत में सबसे पहले रेलगाड़ी किन स्टेशनों के बीच चली थी, तो मुंबई से थाने के बीच में चली थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि भारत में सबसे पहले रेलगाड़ी कब चली थी, तो अठारह सौ तिरपन में चली थी, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर।
बाईस नंबर प्रश्न है कि उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है, तो पंद्रह मार्च को मनाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और मजदूर दिवस कब मनाया जाता है, तो एक मई को मनाया जाता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है, तो ये पटना नगर में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और पटना में एक और चीज़ महत्वपूर्ण है गोलघर, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। गोलघर कहाँ पे है, तो पटना में है। और गोलघर कब बना था, तो सत्रह सौ छियासी ईस्वी में बना था, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि भारत का सबसे पहला समाचार पत्र कौन सा है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का सबसे पहला समाचार पत्र कौन सा है, तो बंगाल गजट है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि बंगाल गजट का प्रकाशन किसने किया था, तो जेम्स हिक्की ने किया था, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि कौन सा शब्द दो या दो से अधिक देशों के व्यापारों को दर्शाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा शब्द दो या दो से अधिक देशों के व्यापारों को दर्शाता है, तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार दर्शाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि डब्ल्यू टी ओ यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का स्थापना कब हुआ था, तो उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है, जिसे हिंदी में विश्व व्यापार संगठन कहते हैं। और विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है, तो जनेवा में है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि Tata iron and steel company की स्थापना कब हुई थी। यहाँ पे आपको बताना है कि Tata iron and steel company की स्थापना कब हुआ था, तो उन्नीस सौ सात में हुआ था। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और Tata iron and steel company की स्थापना किसने किया था, तो जमशेद जी टाटा जी ने किया था, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि कहवा किस राज्य में सबसे अधिक होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि कहवा किस राज्य में सबसे अधिक होता है, तो कहवा कर्नाटक में सबसे अधिक होता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। कहवा को ही कॉफ़ी कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि अरेबिका किस फसल का उत्तम किस्म है, तो अरेबिका कहवा यानी कॉफ़ी का उत्तम किस्म है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर।
अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि बिहार में जूट उत्पादन में, यहाँ पे आपको बताना है कि बिहार में जूट उत्पादन में क्या हो रहा है, तो गिरावट हो रहा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन छोटे पैमाने का उद्योग है। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन छोटे पैमाने का उद्योग है। तो जो खिलौना उद्योग होता है ये छोटे पैमाने का उद्योग होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि राउरकेला इस्पात केंद्र किस राज्य में स्थित है। यहाँ पे आपको बताना है कि राउरकेला इस्पात केंद्र किस राज्य में स्थित है, तो ये उड़ीसा राज्य में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है कि चाय पत्ती सबसे अधिक किस राज्य में होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि चाय पत्ती किस राज्य में सबसे अधिक होता है, तो असम राज्य में चाय पत्ती सबसे अधिक होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और कॉफ़ी किस राज्य में सबसे अधिक होता है, तो कर्नाटक राज्य में सबसे अधिक होता है, इसे आपको याद रखना है। और उत्तर प्रदेश में चीनी सबसे अधिक होता है, इसे आपको याद रखना है। और नमक सबसे अधिक कहाँ पे होता है, तो गुजरात राज्य में होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित है। यहाँ पे आपको बताना है कि प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित है, तो प्राणियों के शरीर में पैंसठ प्रतिशत जल की मात्रा निहित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और पृथ्वी पर कितना प्रतिशत जल पाया जाता है, तो इकहत्तर प्रतिशत जल पाया जाता है और उनतीस प्रतिशत भूमि पाया जाता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य कौन सा है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का सबसे बड़ा लौह उत्पादक राज्य कौन सा है, यानी किस राज्य में लौह का सबसे यानी लोहा का सबसे अधिक उत्पादन होता है, तो कर्नाटक राज्य में होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि लोहा का कौन सा, यहाँ पे देखिए कौन सा लोहा सबसे शुद्ध होता है, तो पिटवा लोहा सबसे शुद्ध होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि भारत का प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना कहाँ हुआ था। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना कहाँ पे हुआ था, तो दार्जिलिंग में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और दार्जिलिंग कहाँ पे है, तो कोलकाता में यानी पश्चिम बंगाल में है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी निम्न में से कौन सा है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी निम्न में से कौन सा है, तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है, तो बाघ है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि कोयला का सबसे अच्छा किस्म कौन सा है। यहाँ पे आपको बताना है कि कोयला का सबसे अच्छा किस्म कौन सा है, तो एंथ्रासाइड है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि कोयला का सबसे खराब किस्म कौन सा होता है, तो पीट होता है, इसे आपको याद रखना है। और कोयला कितने प्रकार के होते हैं, तो कोयला चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं, तो पहला होता है एंथ्रासाइड, दूसरा होता है बिटुमिनस, तीसरा होता है लिग्नाइट और चौथा होता है पीट। तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है। यहाँ पे आपको बताना है कि ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है, तो दूध से है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे है, तो श्वेत क्रांति का भी संबंध दूध से है, इसे आपको याद रखना है। और श्वेत क्रांति के जनक कौन है, तो वर्जी वर्गीज कुरियन है, तो इन्हें भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि भारत में अर्थव्यवस्था का मूल आधार क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में अर्थव्यवस्था का मूल आधार क्या है, तो कृषि है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और भारत में कितने प्रतिशत लोग कृषि कार्य से जुड़े हैं, तो भारत में 80 प्रतिशत लोग कृषि कार्य से जुड़े हैं, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। उनतालीस नंबर प्रश्न है कि किसने कहा संसाधन होते नहीं बनते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि किसने कहा संसाधन होते नहीं बनते हैं, तो जिम्मरमैन ने कहा, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि किसने कहा कि देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा, तो देश के बांधों को भारत का मंदिर पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अंतिम प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि टैक्सोल का उपयोग होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि टैक्सोल का उपयोग हम लोग कहाँ पे करते हैं, तो कैंसर के उपचार में करते हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और टैक्सोल कहाँ से प्राप्त होता है, तो चीड़ नामक पौधों के छालों से प्राप्त होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। यहाँ पे हम आपको भूगोल के 40 निचोड़ ऑब्जेक्टिव प्रश्न बता चुके हैं, तो इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के ज़रूर याद कर लीजिएगा। और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो आप लोग जुड़ जाइएगा। अब हम आपको बताएंगे कि आप लोग टेस्ट कैसे दे सकते हैं, पीडीएफ और नोट्स कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो उससे पहले अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो इतना मेहनत हम आपके लिए करते हैं, तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिए ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो चलिए हम आपको बताते हैं। और उससे पहले देखिए साढ़े आठ बजे अब लाइव क्लास होगा तो आप लोग लाइव क्लास में ज़रूर जुड़िएगा। आइए अब हम आपको बताते हैं। तो पीडीएफ और नोट्स डाउनलोड करने के लिए सभी के फ़ोन में होता है गूगल और क्रोम। तो गूगल और क्रोम दोनों में से किसी एक को आपको क्या करना है, ओपन कर लेना है। और जैसे ही आपका यहाँ पे देखिए गूगल या क्रोम ओपन हो जाता है तो यहाँ पे एक सर्च बॉक्स दिखेगा, इसमें आपको लिखना है ask class. देखिए जैसे हम लिख रहे हैं वैसे आपको लिख देना है। यहाँ पे देखिए ए एस के और फिर C L A double S, यहाँ पे बस आपको ask class लिख देना है। जैसे ही ask class लिख के आप लोग सर्च कीजिएगा तो सबसे ऊपर जो ask class लिखा हुआ आएगा, यहाँ पे देखिए ask class, तो बस इसी पे आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाइएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए जो ये तीन पोस्ट है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है संस्कृत और यहाँ पे चालीस सब्जेक्टिव का नोट्स, और यहाँ से आप लोग डाउनलोड करें बिल्कुल फ्री में। तो आपको अगर डाउनलोड करना है तो इसके फ़ोटो पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा तो ये पोस्ट ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे नीचे आना है। आपको ये अगर पढ़ना है कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन को कैसे याद रखें तो आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे नीचे आइएगा और यहाँ पे देखिए संस्कृत सब्जेक्टिव क्वेश्चन और यहाँ पे लिंक दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि इस लिंक को आपको दबा देना है। तो जैसे ही आप लोग दबाइएगा तो जो चालीस संस्कृत का यहाँ पे नोट्स दिए हैं वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। कुछ समय लगेगा लेकिन यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, अगर आप लोग ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो आप लोग जुड़ भी सकते हैं। तो इसे आप लोग डाउनलोड करके याद कर लीजिएगा क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण है। और यहाँ से देखिए ये डाउनलोड होगा। यहाँ पे अगर आप लोग क्लिक कीजिएगा तो ये डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए, उसके बाद अगर आपको नीचे आना है, यहाँ पे आप लोग नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए और भी यहाँ पे नोटिफिकेशन रहता है जिसे आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं। उसके बाद देखिए अगर आपको टेस्ट देना है तो इस टेस्ट वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग टेस्ट वाले बटन पे यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको टेस्ट देना है तो आज ही का डेट का आपको टेस्ट देना है। तो यहाँ पे सबसे ऊपर वाला टेस्ट पे आपको क्लिक करना है।
जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा टेस्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए स्टार्ट का बटन दिख रहा है, बस स्टार्ट वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना नाम लिख देना है, उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। तो यहाँ पे देखिए इस टेस्ट में टोटल 20 क्वेश्चन है और यहाँ पे देखिए प्रश्न है कि शुक्राणु का रंग अपरिपक्व अवस्था में कैसा होता है। तो चार ऑप्शन मिलेगा, इसमें से जो भी आपको सही लगेगा उस पर टिक कीजिएगा, उसके बाद नेक्स्ट कर दीजिएगा। फिर आपको क्वेश्चन पढ़ना है, ऑप्शन चूज करना है, नेक्स्ट करना है। फिर आपको क्वेश्चन पढ़ना है, ऑप्शन चूज करना है और आपको नेक्स्ट करना है। ऐसे ही आपको 20 प्रश्नों का टेस्ट दे देना है और लास्ट में यहाँ पे आएगा सी रिजल्ट। तो आपको यहाँ पे सी रिजल्ट करके यहाँ पे आपको छोड़ देना है और आपको लास्ट में आपको परसेंटेज बता देगा। उसके बाद टेस्ट का समय कब होता है तो सात बजे स्टार्ट होता है और दो बजे तक लास्ट रहता है और आपका तीन बजे रिजल्ट आता है। तो दो बजे से पहले आप लोग टेस्ट दे दीजिएगा तो आपका रिजल्ट में नाम आएगा। और रिजल्ट कैसे डाउनलोड होगा तो यहाँ पर देखिए डाउनलोड पीडीएफ लिखा हुआ है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे विज्ञान का रिजल्ट है, यहाँ पे अगर आपको डाउनलोड करना है तो इस डाउनलोड वाले बटन पे आपको क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो thank you for watching, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.